दोस्तों हम PF account में जब भी अपना member passbook को open करते हैं और उसमें कोई भी member ID को select करके हम अपना passbook देखना चाहते हैं कि आखिर उसमें कितना जो है अभी amount है कितना उनका share आया है तो ऐसे में हमारे पास एक message आता है dear member for viewing member passbook feeling of e-nomination is compulsory जो हमारा 2020 में ये update आया है ये एकदम नया update है जिसके अंतरगत जो है आप बिना e-nomination के जो है passbook नहीं देख सकते हैं लेकिन एक ऐसा भी तरीका है जिसके मदल से जो है आप बिना e-nomination के अपना member passbook को असानी से देख सकते हैं उसमें check कर सकते हैं कि आपका कितना amount है कितना आपका share आया है तो क्या process है कैसे आप इन सारे process को कर सकते हैं आज किस वीडियो में मैं आपको हर चीज जो है complete a to z step by step करके दिखाने वाला हूँ ये जो वीडियो है 100% workable है इसलिए वीडियो को पुरे last तक देख लीजे देन जो है आप comment कीजेगा कि ये वी TPF का जो server है वो काफी ज्यादा slower है जिस कारण से आपको ये message आता है लेकिन एक ऐसा तरीका है जिससे की जो है आप nominee add करे हो या नहीं करे हो दोनों के case में जो है आप अपना member passbook open करके देख सकते हैं तो चलिए हम वीडियो को start करते हैं उनसे पहले चैनल पे पहली वाड़ा जाएगा जिसका नाम है उमंग तो चलिए हम चलते हैं अपने phone के skin पे यहां से जो है हमने यह application को download करके रखा है इस application को यहां से जो है हम सबसे पहले open करेंगे open करने के बद हमारे सामने इस तरीके का interface आएगा तो थोड़ा से यहां पर आप वेट करते हैं तो आपके सामने language चूज करने का option आता है language चूज करने के बाद इस box को tick out करके यहां से आप next पे click करेंगे उसके बाद यहां से जो है आप search bar का option आ रहा है search bar पे click करेंगे तो आपको यहां पे बोलेगा सबसे पहले registered या login करने के लिए चलिए हम यहां पे registered पे click करके और यहां पे अपना mobile number OTP verification करवा लेते हैं तो आप भी जो है अपना कोई भी mobile number यहां पे डाल सकते हैं जो की फिलाल अभी आपके पास हो वह number डालके इस box को फिल करके यहां से register पे click कीजिए इस number पे OTP verification होगा वो OTP डालके यहां से आपको next पे click कर देना चलिए यहां पे हम successfully यहां पे हम login हो चुक है अब फिर से आपको क्या करना इसके search बार में आना है और यहां पर EPFO search करना है उपर trending में ही आपको दिख रहा है जैसे आप EPFO search करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का interface आए चलिए यहां से हम EPFO पे click करते हैं क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा यहां पे wait करना है यह loading ले रहा है उसके बाद आपके सामने देखे इस तरीके का interface यहां पे आ जाएगा यहां पे आपको कई सारे services मिल रहे हैं कि आप EPFO में जो भी services आते हैं वो सारा कुछ आपको यहां पे so हो जाएगा इसी में एक service आपको यहां पे मिलेगा view passbook का तो यहां से आपको view passbook पे click करना है चलिए हम वीव passbook पे click करेंगे इस video को जो है आप 100% check कीजेगा 100% workable है तो चलिए हम विव passbook पे click करने के बाद हमारे सामनी इस तरीके का interface आएगा जहां पे हमें अप आपको अपना UN number डालना है और साथ ही यहां से get OTP पे आपको क्लिक करना है आपके UN number पे जो भी number registered है उस पे एक OTP जाएगा तो वो OTP आपको जो है इस बाले boxes के अंदर इंटर OTP के अंदर फिल करके submit पे क्लिक करना है यहां पे हो सकता है सर्वर जादा down होने के कारण आपका यह load ना ले लेकिन यह 100% काम करता है आप इसे 2-3 बार या कुछ समय के अंतराल के बाद अगर आप इसे try करते हैं तो यह 100% workable होगा चली यहां से हमारा OTP जा चुका है ह हम इंटर OTP में अपना OTP फिल करते हैं और OTP फिल करने के बात हम यहां पे submit पे क्लिक करते हैं जब आप अपना OTP फिल करके submit पे क्लिक करते हैं तो देखे आपके पास जो है इस तरीके का interface ओपन हो जाएगा जहां पे आपको सबसे पहला अपना employee ID जो है member ID जो हमारा होता है जिस भी company का हम पास बुक देखना चाहते हैं उस पे हमें क्लिक करना होगा आपकी यूए नमर पे जितने भी member ID होंगे या जितने भी आपके company का नाम होगा वो सारा यहां पे आज जगा और उसके नीचे देखे member ID आपको देख रहा है तो जिस भी member ID का आप यहां पे पास पर यहां पे फंडा मिल जाएगा और यहां से डाउनलोड का आपको option मिल रहा है डाउनलोड पे क्लिक किजे अलाव किजे आपका जो पास बुक है जिस member ID के लिए आपने सलेक्ट कर रहा है उनका पास बुक आपके सामने यहां पे ओपन हो जाएगा तो इस तरीके से जो है बाद कुछ समय बाद जो आप फिर इसे ट्राइ किजी यह 100% काम करेगा तो आई होप आपका सारा कंसेप्ट के लिए होगा पी एफ रिलेटेड कोई बी इंफोर्मेंशन चाहिए या कोई भी आपको हैल चाहिए तो नीचे आपको नंबर मिल रहा है वहां से जाके आप हमस से डाइरेक्ट को जोड़ सकते हैं कॉल करके पूछ सकते हैं चले हमें दीजे थोड़ा सा समय हम मिलेंगे नेक्ष्ट वीडियो में बहुत ही जल्ड़